2022 Maruti XL6 facelift model जो नेक्सा के थ्रू सोल्ड होती है और ये वाइट कार जिसमें कि थोड़े ब्लैक एक्सेंट्स दिए हुए हैं और रियर स्टाइलिंग में ये जो ब्लैक पैनल है, पियानो ब्लैक फिनिश बहुत अच्छा लगता है। टेल लैम्प्स वगैरह दिए हुए हैं, एलईडी और वाइपर मिलता है आपको रियर विंडशील्ड पे। स्मार्ट हाइब्रिड सिस्टम है, माइल्ड हाइब्रिड जैसे हम कहते हैं। बूट स्पेस की जहाँ तक बात करें, बूट स्पेस तीनों रोज़ को अप करने के बाद भी आपको ठीक ठाक मिल जाता है, अराउंड 209 लीटर्स। दो टॉल सूटकेसेस आप यहाँ पे रख सकते हो वर्टिकली। बहुत ज़्यादा जगह तो नहीं है बट ठीक है, कुछ कुछ गाड़ियों में बिल्कुल भी जगह नहीं बचती है, उससे बेटर है ये। अब अगर हम साइड प्रोफाइल की बात कर लेते हैं तो काफ़ी लंबी है ये गाड़ी, अराउंड 4400 mm इसका लेंथ है और अलॉयज़ को बड़ा किया है मारुति ने। अब 16 इंच के अलॉयज़ मिलते हैं इस पर आपको और डुअल टोन, पहले सिर्फ वो ब्लैक वाले आते थे, अब आपको डुअल टोन मिलते हैं। फ्रंट की जहाँ तक बात करें, ग्रिल जो है इस गाड़ी का उसमें भी थोड़े मतलब फेसलिफ्ट में रिफ्रेशमेंट्स आए हैं। अब आपको क्रोम स्ट्रिप मिलती है और जो ग्रिल है उसको भी थोड़ा मॉडिफाई किया है। लाइटिंग की जहाँ तक बात करें, 100% वाइट लाइट सेटअप मिलता है। हेडलैम्प्स, डीआरएल्स, फॉग लैम्प्स सब कुछ आपको वाइट मिलते हैं इस गाड़ी पे। थ्रो जो है वो बहुत अच्छा है। इंडिकेटर्स की बात कर लें तो ओ आर वी एम पे आपको साइड इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। बाकी ग्राउंड क्लियरेंस की जहाँ तक बात करें, ग्राउंड क्लियरेंस इस गाड़ी का अराउंड 180 एम एम है। इंटीरियर्स को चेकआउट करें तो बहुत सारे फीचर्स दे रखे हैं। स्टार्ट स्टॉप बटन फीचर है, पुश बटन स्टार्ट जिसे हम कहते हैं। डायल्स की बात कर लें, लेफ्ट साइड पे टैको, राइट साइड पे स्पीडो और बीच में आपका एम आई डी। काफ़ी सारी चीज़ें आप उसमें देख सकते हो। अभी उसमें एवरेज 1.7 के एम पी एल दिखा रहा है, but that is because it's a new car, so that is why. Smart hybrid जो सिस्टम है वो वही है कि बैटरी हल्की बड़ी है, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है। And M I D is very useful, it has got a lot of features, मतलब बहुत सारी चीज़ें आप उसमें चेक कर सकते हो। टाइम, फिर कि आपका जो डिस्टेंस है, मोशन, उसके बाद कितना पावर टॉर्क यूज़ कर रही है गाड़ी, डिपेंडिंग आप कितना एक्सेलरेटर वगैरह यूज़ कर रहे हो। एक्सेलरेटर और ब्रेक का यूसेज, जैसे अभी मैंने ब्रेक दबाया है तो ये शो कर रहा है रेड से जो स्ट्रिप आ रही है कि इस टाइम तक मैंने ब्रेक लगा के रखा था। 360 डिग्री कैमरा आता है, ये 2022 की जो XL6 है उसमें ये नया फंक्शन है। ओवरऑल डिज़ाइन की बात कर लें तो एक लंबी सी स्ट्रिप जैसी आती है एयर कंडीशनिंग की जो बहुत अच्छी लगती है और उसके नीचे एक वुडन फिनिश टाइप का है, ग्रे कलर का है।
की स्मार्ट की है, काफ़ी कनेक्टेड कार है। And since it's push button start so we get this kind of key. Automatic AC है, क्लाइमेट कंट्रोल जिसे हम कहते हैं। और बाकी सीट्स वगैरह काफ़ी कंफर्टेबल हैं। आगे की आगे की जो सीट्स हैं 2022 मॉडल, ये जो नया मॉडल है, इसमें वेंटिलेटेड सीट्स आती हैं आगे की जो टॉप मॉडल है उसमें। उसके बाद जहाँ तक हम ग्लव कंपार्टमेंट वगैरह की बात कर लें, ठीक ठाक है साइज़ उनका। अब पीछे की तरफ आ जाते हैं। साइड में ऊपर जो छत है उस पर हमें रूफ रेल्स और शार्क फिन एंटेना देखने को मिलता है। चूँकि ये एमपीवी है, रूफ रेल्स काफ़ी अच्छे लगते हैं उस पर। पीछे की जो रियर सीट्स हैं उनकी सेटअप की बात कर लें तो कैप्टन सीट्स मिलती हैं हमें। और this is why like this is the USP of this car, ये कैप्टन सीट्स के साथ ही आती है और रूफ माउंटेड एसी मिलता है। रूफ माउंटेड एसी की वजह से केबिन काफ़ी जल्दी ठंडा हो जाता है। मैं लास्ट रो में बैठा हूँ, जो थर्ड रो होता है वहाँ पे भी काफ़ी ठीक ठाक जगह है because it's a six seater. बीच की दो कैप्टन सीट्स हैं जिनका बहुत अच्छा रिक्लाइन है, सब कुछ बहुत अच्छा है और लास्ट में भी दो आदमी आप आराम से बैठ सकते हो। कैप्टन सीट्स होने की वजह से ये है कि आपको बीच में थोड़ी सी जगह मिल जाती है जिसमें कि आप अपने लेग्स स्ट्रेच कर सकते हो। हाँ, पीछे वालों को बिल्कुल भी नहीं मिलता है कोई एसी वेंट वगैरह, आपको जो सेकंड रो का एसी वेंट है उससे ही हवा मिलती रहेगी। और मतलब काफ़ी प्रैक्टिकल कार है ये, मारुति की one of the most practical cars. और बिकॉज इसमें कैप्टन सीट्स हैं, लग्जरी बहुत ज़्यादा है, आप आराम से लॉन्ग डिस्टेंसेस कर सकते हो। रिक्लाइन भी है उसमें, सीट्स भी काफ़ी कंफर्टेबल हैं। रियर में एलईडी टेल लैम्प्स दे रखे हैं। इंजन की बात कर लें तो मारुति का 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन आता है, इसमें सिर्फ पेट्रोल में आता है, बट माइल्ड हाइब्रिड टेक्नोलॉजी की वजह से इसकी माइलेज काफ़ी अच्छी है, अराउंड 15-16 आराम से दे देती है। रियर स्टाइलिंग की बात कर लें तो काफ़ी अच्छी है, आपको स्पॉइलर मिलता है, स्पॉइलर पे ब्रेक लाइट भी है। स्टीयरिंग की जहाँ तक बात कर लें, काफ़ी सारे फीचर्स दे रखे हैं स्टीयरिंग पे, काफ़ी सारे बटन्स हैं, स्टीयरिंग कंट्रोल्स मिलते हैं आपको, क्रूज़ कंट्रोल भी मिलता है इस गाड़ी में और सारे ऑडियो कंट्रोल्स। तो ये थी मारुति की 2022 XL6 facelift model, काफ़ी गुड लुकिंग, इम्प्रेसिव और प्रैक्टिकल कार है ये। और सेफ्टी की जहाँ तक बात करें तो ऑलमोस्ट थ्री स्टार्स है।